हेलो स्टूडेंट्स, नमस्कार। Gk With Nandan Sharma के इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे आप सभी का हार्दिक अभिनंदन। एक बड़ा ही ज्वलंत मुद्दा, बड़ा ही बर्निंग क्वेश्चन अकीरा रैंसमवेयर इन दिनों में ट्रेंडिंग कर रहा है। इसके बारे में जानते हैं क्या है अकीरा रैंसमवेयर। सबसे पहली बात, भारत की एक एजेंसी है जिसका नाम है सर्ट इन। इसका नाम सुना होगा आपने, सर्ट इन। सर्ट इन का फुल फॉर्म क्या है? Indian computer emergency response team. बेटा इसका फुल फॉर्म है Indian computer emergency response team और इसको बनाया गया था भारत सरकार के द्वारा 19 जनवरी 2004 को और इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली के अंदर है और किसके अंडर काम करता है? Ministry of electronics and information technology के अंडर ये काम करता है और इसका नाम है CERT In, computer emergency response team. I N का मतलब इंडियन। और एक नोडल एजेंसी है जो डील करती है साइबर क्राइम या साइबर सिक्योरिटी। आपके जो अकाउंट्स है, आपका जो कंप्यूटर है, उसको साइबर थ्रेट से कैसे बचाया जाए, हैकिंग से कैसे बचाया जाए, फिशिंग से कैसे बचाया जाए, इसके लिए काम करता है सर्ट इन। अब सर्ट इन ने हाल ही में एक एडवाइजरी जारी करी, अकीरा रैंसमवेयर अटैक कर रहा है लगातार कंप्यूटर पे और इसे बचना है, इसलिए ये मुद्दा काफ़ी चर्चा में है। सबसे पहली बात देखिए जरा, भारत सरकार ने क्या जानकारी दी, सर्ट इन ने क्या जानकारी दी। The Indian government is warning against a dangerous ransomware जिसका नाम है अकीरा, जो टारगेट कर रहा है window and Linux Linux system. बेटा विंडो और लाइनक्स जो सिस्टम है इनको टारगेट कर रहा है अकीरा नामक रैंसमवेयर या वायरस। सबसे पहली बात, लाइनक्स और विंडोज होते क्या है, तो आपने बताना है ऑपरेटिंग सिस्टम है और ये यूज्ड किए जाते हैं डेस्कटॉप के लिए। लाइनक्स इज ओपन सोर्स है, फ्री यूज किया जा सकता है, while window comes with a licence, इसको पेड यूज किया जाता है। विंडो जो है मोर यूजर फ्रेंडली है as compare to Linux, but Linux जो है सिक्योर्ड है एज कंपेरेटिवली विंडोज। तो यानी विंडो और लाइनक्स दोनों को टारगेट कर रहा है अकीरा रैंसमवेयर। और रैंसमवेयर होता क्या है या मालवेयर होता क्या है, ये आप सभी को पता होना चाहिए। सबसे पहली बात, रैंसमवेयर, रैंसमवेयर एक मालवेयर है और मालवेयर का मतलब, मालवेयर का मतलब होता है मैलिशियस सॉफ्टवेयर, जो हानि पहुंचाने वाला सॉफ्टवेयर, एक फाइल हो सकती है, कोड हो सकता है, और जो टिपिकली डिलीवर किया जाता है नेटवर्क के ऊपर, और that infects, explore, steal और conducts virtually any behaviour an attacker wants, सारी की सारी जानकारी चुरा सकता है। तो रैंसमवेयर एक मालवेयर है, हानि पहुंचाने वाला सॉफ्टवेयर है, एक कोड है, एक वायरस है। To deny a user और organisation access to files on their computer, और जिस पर ये वायरस आ गया, मान लो आपका ऑर्गेनाइजेशन है और आप, आपके ऑर्गेनाइजेशन में अकीरा आ गया, तो यानी आप अपना ही कंप्यूटर एक्सेस नहीं कर पाओगे।
और वो सारी की सारी जानकारी को क्या कर देते बेटा, एनक्रिप्ट कर देते, कोड लैंग्वेज के अंदर चेंज कर देते हैं और इसके बदले क्या मांगते हैं, पैसा मांगते हैं। और अगर पैसा नहीं पे किया उसको डार्क वेब पे अपलोड कर देंगे और डार्क वेब एक इलीगल प्लेटफॉर्म है और जहाँ पर उस डाटा को मिसयूज किया जा सकता है। तो रैंसमवेयर एक सौ एक बात करें तो वायरस है, मालवेयर है और इससे इस जब ये किसी यूजर पर अटैक कर देगा उसकी सारी जानकारी को हैक कर लेगा और उसको इनक्रिप्ट लैंग्वेज में चेंज कर देगा और वापस सेम फॉर्म में वापस आना है तो उसके लिए आपको कुछ पैसा पे करना पड़ेगा। यह है रैंसमवेयर। अब बात आती है प्राइमरी ऑब्जेक्टिव क्या है अकीरा का। तो प्यारे बच्चों, प्राइमरी ऑब्जेक्टिव है अकीरा रैंसमवेयर का steal vital in personal information, यानी चुराना किसको, पर्सनल इंफॉर्मेशन को। विक्टिम्स होता है पीड़ित को, ऑर्गेनाइजेशन हो सकता है, कोई एजेंसी हो सकती है, फाइनेंशियल रिकॉर्ड को चुरा लेना, पर्सनल आइडेंटिफिकेशन डिटेल को चुरा लेना और जो भी कॉन्फिडेंशियल डॉक्यूमेंट है, जो बहुत इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है उनको चुरा लेना और उसके एवज में क्या मांगना, पैसा मांगना, ठीक है। और the रैंसमवेयर group first encrypt the victims data. सबसे पहले अकीरा में क्या करते हैं, डेटा को चुराकर उसको एनक्रिप्ट लैंग्वेज में चेंज कर देते हैं और उसके बाद में वो क्या मांगते हैं, पैसा मांगते हैं। अगर पैसा नहीं दिया गया तो उसको किस पर अपलोड कर दिया जाएगा, डार्क वेब ब्लॉग पर अपलोड किया कर दिया जाएगा और डार्क वेब पर अपलोड होने का मतलब उसका मिसयूज हो सकता है। हाल ही में अकीरा ने London Capital Group, Development Bank of Southern Africa और, और बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशंस को टारगेट किया है, इसलिए अकीरा के बारे में चेतावनी जारी की गई सर्ट इन के द्वारा। Akira ransomware can enter computer through various such means such as malicious email attachments. Akira कैसे प्रवेश करता है कंप्यूटर के अंदर, कोई ऐसी मेलिशियस ईमेल अटैचमेंट के थ्रू, कोई लिंक के थ्रू, कोई पायरेटेड सॉफ्टवेयर वेबसाइट है उसके थ्रू करता है, पीयर टू पीयर नेटवर्क के थ्रू करता है, फ्री फाइल होस्टिंग साइट्स के थ्रू करता है, थर्ड पार्टी डाउनलोडर्स के थ्रू कर सकता है, वीपीएन वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क के थ्रू कर सकता है, एनी डेस्क जिसमें हम अपने कंप्यूटर की कमांड किसी और हाथ में दे देते हैं इसके थ्रू कर सकता है, अच्छा विंडो आर ए आर के थ्रू कर सकता है और पीसी हंटर के थ्रू कर सकता है। और भारत सरकार ने गाइडलाइंस जारी करी है, अगर आपके कंप्यूटर को सेफ रखना है अकीरा से, आपको अपने एप्लीकेशंस विंडोज को अपडेट रखना पड़ेगा, एंटीवायरस सॉफ्टवेयर अपडेट रखना पड़ेगा, अपने डाटा का ऑफलाइन जो है आपको बैकअप रखना पड़ेगा और इस तरीके से आप जो है किसी भी आ, ऐसी फाइल्स को आप अटैच नहीं अटैच नहीं करोगे जिसके बारे में आपको जानकारी नहीं है। तो इस तरीके से आप अपने कंप्यूटर को अकीरा से सेव रख सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं अकीरा रैंसमवेयर के बारे में आपको पता चला होगा। अगर अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much.